नमस्कार दोस्तों, मैं astrologer vikas malhotra Lal Kitab astro centre channel पर आपका स्वागत करता हूं। करवा चौथ का त्योहार कार्तिक मास की चतुर्थी को मनाया जाता है। इस साल ये त्योहार सत्रह अक्टूबर को मनाया जा रहा है। इस बार करवा चौथ का महत्व इसलिए भी बढ़ रहा है कि इस दिन एक विशेष संयोग बन रहा है। चतुर्थी तिथि सत्रह अक्टूबर को छह बजकर अड़तालीस मिनट पर लगेगी और अगले दिन सुबह सात बजकर उनतीस मिनट तक रहेगी। करवा चौथ के व्रत की क्या महत्वता है ये तो आप सबको मालूम ही है। विवाहित महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र के लिए ये व्रत रखती हैं। इस वीडियो में करवा चौथ पर आप क्या उपाय कर सकते हैं अलग अलग पर्पस के लिए, मैं वो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे यही निवेदन है कि ज़रूर इसे सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को पुश करना ना भूलें ताकि समय पर वीडियोस की नोटिफिकेशन आती रहे। एक बात और ध्यान रखिएगा, करवा चौथ पर क्या कलर के कपड़े आपको डालने हैं और क्या सावधानियां बरतनी हैं, इसके लिए हमने पहले ही एक वीडियो शेयर किया हुआ है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। आप वो वीडियो भी ज़रूर देखें ताकि कोई भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपकी मिस ना हो। संक्षेप में कलर के लिए मैं आपको बता दूं कि या तो लाल या पीला रंग आप इस दिन ज़रूर डालें। करवा चौथ के दिन गणेश जी की पूजा विशेष फल प्रदान करती है, इसीलिए इस दिन भगवान गणेश का स्मरण आप ज़रूर करें और उनका एक मंत्र है ओम श्री गणेशाय नमः। आप इस मंत्र का उच्चारण दिन के किसी भी समय या जिस समय आप ये व्रत शुरू करती हैं आप उस समय भी कर सकते हैं। अब जो उपाय मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, सबसे पहला जो उपाय है वो है धन के लिए। अगर आपको किसी भी तरह से धन संबंधित दिक्कतें रहती हैं तो घर की स्त्रियां जो व्रत रख रही हैं वो ये रेमेडीज कर सकती हैं। पहली रेमेडी, करवा चौथ के दिन गणेश जी को हल्दी की पांच गांठें ओम श्री गणेशाय नमः बोलते हुए अर्पित करें। ऐसा करने से आपके कार्यों में सफलता मिलेगी और धन के रास्ते भी खुलेंगे।
इसके अलावा गुड़ की इक्कीस गोलियां बनाएं और दुर्वा के साथ गणेश जी को चढ़ाएं। इससे आपके घर परिवार में प्रेम और सहयोग का वातावरण बना रहेगा और आपकी सभी मनोकामना कामनाएं पूर्ण होंगी। यदि किसी महिला को लगता है कि उसका जीवन साथी उसकी उपेक्षा करता है या जो सम्मान उसको मिलना चाहिए वो अपने जीवन साथी से नहीं मिल पाता, तो करवा चौथ के दिन पांच बेसन के लड्डू, आटे और चीनी से बने पांच पेड़े, पांच केले, दो सौ पचास ग्राम चने की भीगी दाल किसी भी गाय को अपने हाथों से खिलाएं और उसके माथे या पीठ पर हाथ फेरते हुए अपनी समस्या को दूर करने के लिए प्रार्थना करें। ये उपाय बहुत ही उपयोगी है। आप पूर्ण श्रद्धा और विश्वास से इसे करेंगे तो आपको इसका पॉजिटिव रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। अगर किसी महिला को ये लगता है कि उसका जीवन साथी किसी और की तरफ आकर्षित है, तो एक पीपल के सूखे पत्ते या भोजपत्र पर उस महिला का नाम लिखें जिस पर आपको शंका है। फिर थाली में इस पत्र पर तीन कपूर की टिकियां रखकर जला दें और प्रार्थना करें कि आपका जीवन साथी सदैव आपके साथ बना रहे। एक उपाय सभी के लिए शेयर कर रहा हूं, आप करवा चौथ के दिन अपने पति की नज़र ज़रूर उतारें। बहुत सिंपल तरीका है इसका। एक फिटकरी का टुकड़ा ले लें, उसे ग्यारह टाइम्स अपने पति के सिर से पैर तक उसार लें और फिर उसे घर के बाहर फेंक दें। ये बहुत ही उपयोगी उपाय है और आपको रिकमेंड करता हूँ, आप ज़रूर इस उपाय को आजमाएं। अगर किसी महिला के पति को कोई शारीरिक रोग रहता है, वो शारीरिक रोग बहुत अधिक समय से है और कोई भी औषधि सही से कार्य नहीं कर रही, तो ये उपाय मैं आपको एडिशनल दे रहा हूँ, ये उपाय ज़रूर करके देखें। ये उपाय आप करवा चौथ के दिन कर सकते हैं। अगर किसी केस के अंदर आप ये उपाय करवा चौथ पर नहीं कर पाते तो आप किसी भी शनिवार को ये उपाय कर सकते हैं। ध्यान से सुनिएगा इसमें क्या क्या चीज़ें चाहिए और आप उसी तरह से रेमेडी करें जिस तरह से आपको प्रिस्क्राइब की जा रही है। सबसे पहले आपको मानसिक रूप से शनि देव का स्मरण करना है और सरसों के तेल का दीपक और अगरबत्ती के साथ कोई भी भोग अर्पित कर सकते हैं। आप अपने घर पर भी कर सकते हैं ये। आप मानसिक रूप से उनका स्मरण करते हुए एक दीपक जलाएं, अगरबत्ती जलाएं और अगर आप कर सकते हैं तो एक मंत्र भी आपको दे रहा हूं, ओम शम शनिश्चराय नमः। आप इस मंत्र का जाप कर सकते हैं।
एक सवा मीटर काला कपड़ा लेंगे आप, उसमें एक जटा नारियल जिसे पूजा वाला नारियल कहते हैं, कुछ कच्चे कोयले, काले तिल, जौ, काला नमक, एक छोटी शीशी सरसों के तेल की और एक बड़ी लोहे की कील रख लीजिए और इसको एक पोटली का रूप दे दीजिए। इस पोटली को अपने पति के ऊपर से सात बार उसार कर किसी भी पीपल वृक्ष के नीचे रखाएं, आपको तुरंत ही फल महसूस होगा। और ये उसारते वक्त शनिदेव से ये प्रार्थना करें कि आपके पति की का स्वास्थ्य अच्छा हो। इन रेमेडीज़ के अलावा एक मंत्र जो आप किसी भी समय जाप कर सकते हैं भगवान शिव का, वो भी मैं आपको दे रहा हूँ। बहुत सिंपल मंत्र है, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। आप इस मंत्र का जितना भी इस दिन जाप करेंगे आपके घर में उतनी ही सुख और संपन्नता आएगी। तो बहुत सारी रेमेडीज़ मैंने आपके साथ शेयर करी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और आप अप, अपने मित्रों के साथ और अपने जानने वालों के साथ भी इसे शेयर करें। और आपने अब तक हमारा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। अगर किसी तरह की स्पेसिफिक प्रॉब्लम है तो आप कंसल्टेशन हमारी वेबसाइट पर जाकर बुक कर सकते हैं, फ़ोन कंसल्टेशन या पर्सनल कंसल्टेशन। वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। धन्यवाद दोस्तों।